Hello everyone, welcome to daily review दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ अपना नाइका हॉल शेयर कर रही हूँ और रिसेंटली दोस्तों, नाइका में पिंक फ्राइडे सेल चल रही थी तो अगर आपने भी लाब उठाया है तो जरूर बताइएगा मैंने कुछ सेल के दोरान अपने लिए स्किन केर प्रोड़क्स लिए है दोस्तों, मैं आप सभी के साथ अपनी हॉल वीडियो शेयर कर रही हूँ और यह जो पिंक फ्राइडे सेल थी ना दोस्तों, तो बहुत कमाल के डिसकाउंट्स भी मिले थे नाइका में तो ठीक है फ्रेंस तो चलें, मैं आपको सबसे पहला अपना स्किन केर प्रोड़क्स बता देती हूँ इस लिए यह गार्नियर का मिलकी सेरम मास्क है दोस्तों, यह मिलकी सेरम लाइट कम्प्रीट मास्क है और यह डर्माटोलोजी के लिए टेस्टर प्रोड़क्त है, यह मैंने पहली बार इसे लिया है अब मुझे लगता है यह न्यूली माकेट में भी लॉंच हुआ है, जो मिलकी सेरम मास्क है ठीक है, मैं इसे डेफिनेटी ट्राइ करूँगी और आप सभी किसाद इसकी रेविव शेयर करूँगी 99 रुपीज की प्रैसिंग है, 99 रुपेश और 30 गाउंस की प्रोड़क्त कॉंटिटी आती है और Garnier brand है तो यह मतलब, Garnier brand की काफी पहले मतलब इस चीज़ा यूज कर चुकी हूँ इस अच्छली गूड यूज इस फॉम आई फेवरेट फेवरेट ब्राइट फ्रॉम बायोटी का इस मतलब बायोटी की मैंने बहुत सारे स्किन केर प्रॉडक्स यूज किया है, स्किन केर, हैर केर बहुत बेस्ट है और उनमें से यह बायोटी का बायोट डैंडॉलियन विजिबली एजलेस सेरम है यह आप यह देख सकते हैं तो इस तरीके से यह सेरम है दोस्तो 30 रुपे की इसकी प्राइसिंग है पर यह मुझे डिसकाउंट में मिलाता यह मुझा एगस 190 का कुछ मिलाता दोस्तो और यह एक फेस सेरम है तो फेस सेरम तो डेफिनिटली यूज करने चाहिए है अगर आप कोई भी एज काटेगरी के हो और अभी विंटर चल रहे है तो डेफिनिटली स्किन को नमी जितनी देंगे उतनी सक्षिन बेस तरीके से आपको मतलब खिलती है आपकी तो इस तरीके सी बहुत क्यूट सी इसकी बॉटल है आप यह देख सकते है I am very excited to use this और मैंने काफी सोना है ये सेरम के बारे में तो मैंने सोचा मैं भी इसे जरूर से ट्राइ करूँ और बहुत यूट सी इसकी पैकेजिंग है तो मैं इसे भी स्टार्ट नहीं की है मैं इसे यूज करना बस मैं भी स्टार्ट करने वाली हूँ और बहुत जल्द आप सभी के साथ इसकी रेविव वीडियो भी शेयर करने वाली हूँ गाईस ठीक है दोस्तो तो इस इस सेरम आप देख सकते हैं ये तो मेरा मतलब अगर आप मुझे पहले से ही अगर फॉलो करते है तो आप जानते हैं लैकमे की बहुत से प्रड़क्स यूज किया है और ये मेरा करन्ट फेवरिट भी है जो मैं यूज करती है रही है ओई इन जेल वाली जो क्रेम आती है दोस्तो तो इस लैकमे अपसलूट आरगन ओइल रेडियन्स ओई इन जेल क्रेम और इसकी जो प्राइस है ये 625 रुपे की है पर ये मुझे डिसकाउंट में 430 रुपीज की मिली दी तो इस रेली वेरी गूड 50 ग्राम की प्रोड़क्स की प्रोड़क्स ओंटिटी है और ये जो ओईल इन जेल वाली है ये ओईली स्कीन के लिए बहुत बश्तेरी के से काम करती है इसमें ओईल इन क्रेम वाली भी आती है जो ड्राइ स्कीन के लिए काम करती है ओरिजिनलिटी की आप मार्क्स देख सकते है उपर की तरफ और नीची की तरफ ओपनिंग पे ही आपको मिल जाएंगे मतलब आपको original product ही हाथ लगा है and वैसे भी Nike का एक बहुत ही मतलब reliable एक मैं कहूंगी online site है जो है जो हमेशा आपको जो है genuine और true products ही आपको मतलब मिलते हैं and this is a divine divine product guys I'm telling you अगर आपकी oily skin है और अगर आप currently winters में कुछ तलाश रहे अपने skincare के लिए तो आप definitely इसे use करें यह मेरी I think fourth या fifth repurchasing होगी argan oil and gel वाली I just love that cream and मैंने एक Nike की lipstick ली है 03M इसका shade number है और shade है devious pink and मैंने अब आपकी मतलब Nike की lipsticks लेना चालू कर दी है क्योंकि मुझे इनकी lipstick के जो formula है काफी जादा पसंद आया है तो यह मेरी I think तो तीसरी lipstick होगी Naika से तो इस तरीके से यह shade है guys devious pink तो बहुत जल्दा आपको इसकी review मिलेगी मेरे चैनल पे ठीक है friends and they are actually very good and long lasting भी रहती है yes definitely I like them और काफी tiny मैनी से packaging है तो आपके wallet में भी बहुत असानी से आ जाती है और यह newly launched product है Lakme का Lakme ने हाली में से launch किया था this is Lakme 9 to 5 matte moist moisturizer यह mattifying moisturizer है with green tea आपको यह मिलता है visibly pore reduction है आपको देता है oil free है और 12 hour का moisture है आपको देता है तो oily skin के लिए बहुत दा बेस्ट है यह 49 रुपीस का आता है बट यह मुझे 2500 रुपे का मिला था नाइका में जो pink Friday sale चल रही थी तो आप यह देख सकते है और यह newly launched product है Lakme से तो मैं definitely इसे use करने के लिए बहुत ज़्यादा excited हो guys और oily skin है तो यह मेरी skincare type के लिए बहुत ज़्यादा best काम करेगा तो बहुत ज़्यादा आपको इसकी भी review मिलेगी ठीक है दोस्तों और Lakme का product है आपको निराश बिल्कुल नहीं करेगा probably made in India brand है तो मतलब इनके सारे products अच्छे रहते Lakme के और आप नीचे की तरफ देख सकते है इसमें marks दिये होए है यह original product ही है दोस्तों जो 500 के अबाव के product रहते हैं उसमें उपर और नीचे दूनों marks दिये होते हैं और जो 500 से बिलो के product रहते हैं उसमें नीचे की तरफ यह आपको जो है marking मिलती है originality की ठीक है दोस्तों यह मैंने biotique का bio papaya visibly flawless skin face wash लिया है यह मैं definitely इसे use करना चाहती हूँ और मैंने इसे पहले भी use किया है यह skin को बहुत flawless बना देता है यह सबसे biggest packaging है 270 रपे का ही आता है बट यह मुझे 200 का ही मिला था नाइका से दोस्तों तो काफी अच्छा discount मुझे मिला है जो pink friday sale चल रही थी तो यह इस तरीके से pump form में है और यह सबसे bigger packaging है biotique की मैं इसे भी खुलना नहीं चाहती हूँ मैं पहले जो मेरे washroom में currently है biotique का दूसरा waste wash है उसे कतम करने वाली वाजल और फिर मैं इसे जो है use करना चालो करूँगी और biotique वाकी में बहुत best तरीके से काम करते है skin पर दोस्तों मैं आपको सच सच में बता रही है बहुत ज़ादा reliable brand है यह देन यह biotique का bio honey water toner है यह pore tightening toner है दोस्तों 175 पे का है बटी मुझे 150 rupees का मिला था और मैंने से पहले भी use किया है यह बहुत best तरीके से काम करता है और आपको यह जो एक noise जो आ रही है न दोस्तों जो sound पे आपको जो है problem आ रही है यह flight जा रही है दोस्तों उपर से तो I'm really very sorry for the disturbance friends यह axe की deodorant है जो intense variant है axe की deodorant भी आपको नहीं का पे available होगी दोस्तों और वो male deodorant है वो ली है मैंने यह bathing soaps है from dove यह dove का bathing soap है दोस्तों जो cream बाहर आता है dove का यह biggest packaging है इसमें कुछ आपको ही देखिए 5 soaps आपको मिलते हैं अंदर और currently winters में अगर आप soaps को ही देखना चाहती है अपने लिए जो skin पे बहुत बेस तरीके से काम करते हैं मेरे experience में dove के soap बहुत बेस तरीके से skin पे care में काम करते हैं और मैंने pink rose भी लिया है क्योंकि मुझे dove के soaps बहुत ज़्यादा पसंदे यह दो variant तो मेरे सबसे ज़्यादा favorite है 259 के दोनों मतलब थे और यह मझे को 225 225 का each मतलब pack मिला था नाइका से और यह नाइका का product नहीं है मैं आपको honestly भूर रही है मैंने normal market से ही लिया था बट मैंने इसी haul में आपको यह भी share कर दिया है और इसकी variant जो है यह dark vanilla वाली variant है यह भी Axe की perfume है दोस्तों यह perfume है तो इसकी भी review बहुत जल्दी share करूँगे और बाकी के products तो नाइका haul ही है दोस्तो ठीक है friends और यह जो Axe की signature वाली gold vanilla वाली है यह भी बहुत अदा the best तरी किसे perfume आपको results देती है so guys यह था भी haul video और definitely आप बताईएगा इन मेंसे आप कौन से product की review सबसे पहले देखना चाते है वैसे तो मैं सभी की reviews आप सभी केसा शेयर करूँगी वीडियो को definitely आप बहुत सारे likes दे दीजिए चैनल को जोड़ से subscribe करे और bell पे दबा दीजिए आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया भाई दोस्तो